अभी तक तो हमने राहुल जी से बहुत सारे इनके यूट्यूब के बारे में सवाल पूछ लिए हैं, लेकिन अब हम उस सवाल पर आते हैं जो आज का मतलब इस समय का एक ट्रेंडिंग टॉपिक बना हुआ है। राहुल जी, मैं सवाल आपसे कर रहा हूँ ram mandir के बारे में, श्री राम जी के बारे में और उनके भक्तों के बारे में, और 22 तारीख को कुछ धमाका होने वाला है, उस पर आपका क्या कहना है, आपका पर्सनल व्यू क्या है, वो हमें बताएं।
जी। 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 जी, बात करें धमाका तो नहीं होगा वहाँ पे, लेकिन कुछ नया ज़रूर होगा। आपको बता दें कि 22 जनवरी को अभी हम लोग को हम लोग के बीच में साल 2024 आ चुका है और जनवरी का ये महीना चल रहा है और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है। पाँच पाँच सौ वर्षों के बाद प्रभु श्री राम जी अपने घर में विराजमान होंगे। जो भव्य मंदिर का निर्माण हुआ है उसमें उनकी प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। भव्य उद्घाटन में 108 फीट लंबी अगरबत्ती आई हुई है जो कि पूरे Ayodhya वासियों को वो मंत्रमुग्ध कर देगी, इतनी सुगंधित उसकी खुशबू रहेगी। और वहीं आपको बता दें पूरे देश विदेश से तमाम सारे क्रिएटर्स आ रहे हैं वहाँ पे, तमाम बॉलीवुड के सितारे आ रहे हैं, एक से एक बड़े बड़े नेता विधायक सभी लोग आ रहे हैं। यहाँ तक हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने अपील किया है, जो भी हमारे ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं या फिर जो लोग आना चाहते हैं उस प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में, उन्होंने कहा कि अभी बाहर से लोग आ रहे हैं उनको पहले दर्शन करने दिया जाए, उसके बाद तो ये आपका ही स्थान है, आप लोग एनी वन टाइम्स कभी भी आके दर्शन कर सकते हैं।
बहुत अच्छा है हमारे प्रधानमंत्री जी का ये कहना कि हम तो कभी बाद में भी देख लेंगे, लेकिन जो बाहर से आ रहे हैं हमारे जो मित्र हैं उनको सबसे पहले देखने दिया जाए, हम बाद में देख लेंगे।
जी। जी।
राहुल जी, ट्रेंडिंग टॉपिक्स के बारे में हमने बहुत सारी बातें आपसे की, लेकिन कुछ ऐसे सवाल मैं आपसे करूंगा, रैपिड फायर के क्वेश्चंस पूछेंगे राहुल जी से।
जी। जी जी।
स्टार्ट कर रहे हैं राहुल जी।
हाँ हाँ बिल्कुल।
लाल रंग या हरा रंग?
मुझे दोनों पसंद है।
राहुल जी, भगवा रंग या हरा रंग?
मुझे दोनों रंग पसंद है।
चलिए, एक सरकारी नौकरी या एक social media influencer?
Social media influencer.
एक लव मैरिज या अरेंज मैरिज?
सपना है लव मैरिज का।
अच्छा ठीक है। पैसा या नाम?
नाम। नाम रहेगा तो ऑटोमेटिक पैसा आएगा।
चलिए, रैपिड फायर में तो राहुल जी जीत गए। यूट्यूबर यूट्यूबर की जर्नी कहाँ से वो स्टार्ट करता है, एक गांव का लड़का, और अपने क्षेत्र में नाम कैसे कमाता है, कैसे वो एक इतिहास रचने की तरफ बढ़ रहा है, उसके बारे में हमने देखा।
ये बहुत ही सराहनीय बात है कि एक छोटे से गांव का लड़का यूट्यूब के बारे में जानता तक नहीं था कि किस प्लेटफॉर्म पे उसने वीडियो डाला है, और आज उसके चार पांच चैनल है जिसमें मेजर चैनल्स पे लगभग लगभग लाख सब्सक्राइबर है और फेसबुक पे भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, Instagram पे भी बहुत अच्छा कर रहे हैं। ओवरऑल कहें तो ये पूरा सोशल मीडिया पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो क्या कहना चाहेंगे लोगों से जो इस फील्ड में आना चाहते हैं और जो चाह रखते हैं कि वो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बने, ब्लॉगर बने या कुछ भी सोशल मीडिया पे करे, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी जी।
और इसी से हम अपना वीडियो का अंत भी करेंगे।
जी जी। सबसे पहले जो क्रिएटर्स मुझे देखकर आना चाहते हैं या फिर वो उत्सुक हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे वर्क करने के लिए, अगर वो ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो सबसे पहले उनको अपने परिवार वालों से परमिशन लेना चाहिए। मैं वीडियो बनाऊंगा, जिस तरीके से लोग वीडियो बनाते हैं, अगर उनके परिवार वाले उनकी सपोर्ट कर रहे हैं तो अच्छी बात है। अगर उनके परिवार वाले नहीं सपोर्ट कर रहे हैं तो वो कहीं एकांत जगह पे जाए जहाँ वो परिवार वालों से थोड़ी दूर रह सकें और छः महीना एक साल लगातार मेहनत करें, उनको मुकाम बहुत जल्दी हासिल होगा। और कोई भी व्यक्ति, चाहे वो परिवार का हो चाहे वो समाज का हो, अगर उसे कुछ बोलता है कि आप गलत कर रहे हो, पढ़ लिख कर इतना ये सब कर रहे हो, तो उन सभी के बातों पे बिल्कुल ना ध्यान दें और अपने लक्ष्य को देखते रहें और आगे बढ़ते रहें, मेहनत करते रहें।
बिल्कुल राहुल जी, सवाल तो हमारे लगे रहेंगे, लेकिन समय की कमी होने के कारण हमको इंटरव्यू थोड़ा सा छोटा रखना पड़ेगा, लेकिन वादा करते हैं कि एक इससे बेहतर इंटरव्यू आएगा और वो काफ़ी लंबा चौड़ा होगा। फ़िलहाल तो हमें उतना टाइम नहीं था कि हम इसको बड़ा रख सकें, और वादा कर से करते हैं आप आपसे कि अगला जो वीडियो होगा वो प्रॉपर होगा और बहुत ही शानदार होगा। धन्यवाद और देखते रहिए द जौनपुर खबर।